हमें पसंद नहीं आप विवाद मत करिए, जितने भी विवाद है उन्हें याद मत करिए। हमें पसंद नहीं आप विवाद मत करिए, जितने भी विवाद है उन्हें याद मत करिए। इसी में हमारा और आपका भला है, समय कीमती है, इसे बर्बाद मत करिए। जी हाँ दोस्तों, जिसने समय की उपयोगिता को समझ लिया और जान लिया, उसने सफलता को पा लिया। क्योंकि समय जब एक बार चला जाता है तो दोबारा लौट कर नहीं आता है। नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी होस्ट और आपकी दोस्त anchor Ranjana Jain एक बार फिर से अपने चैनल में आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, आज एक ऐसे विषय को लेकर मैं जुड़ी हूँ। यदि आप वाद विवाद प्रतियोगिता में प्रतियोगी के रूप में आप भाग लेना चाहते हैं और वाद विवाद प्रतियोगिता को समझना चाहते हैं, उसके विनर बनना चाहते हैं, तो कैसे? तो चलिए दोस्तों, आज के इस खास वीडियो में यही बताएंगे कि वाद विवाद प्रतियोगिता आखिर होती क्या है और इस प्रतियोगिता में हम विनर कैसे बन सकते हैं। कुछ ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियों को जान लेते हैं जो हमारी वाद विवाद प्रतियोगिता में हमें एक सफल रूप दे सकी दे सकती है और एक अच्छा वक्ता हमें बना सकती है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये खास वीडियो। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि इस प्रतियोगिता को समझना बहुत ज़रूरी है। पहले तो वाद विवाद प्रतियोगिता होती क्या है? तो वाद विवाद प्रतियोगिता एक किसी विषय को लेकर बहस होती है, उसके पक्ष और विपक्ष में जब दो प्रतियोगी आपस में बहस करते हैं उसी को वाद विवाद प्रतियोगिता कहते हैं। यानी किसी विषय को लेकर सकारात्मक और नकारात्मक दोनों बातों को रखकर अपनी अपनी बातों से सहमत कराना एक वाद विवाद प्रतियोगिता का रूप होता है। तो इस तरह से दोस्तों हम वाद विवाद प्रतियोगिता को समझ सकते हैं, उसकी परिभाषा को समझ सकते हैं कि आखिर वाद विवाद प्रतियोगिता होती क्या है। अब इस प्रतियोगिता को हमें भाग लेना है, हम उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अगर आपको अच्छा वक्ता बनना है और इस प्रतियोगिता में सफलता को हासिल करना है तो हमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर ध्यान देना होगा, हमें उसके बारे में पूरी जानकारी होना चाहिए। अब ये वाद विवाद प्रतियोगिता कई बार कॉलेजों में, स्कूलों में या कई संस्थानों में, सेमिनारों में इस प्रतियोगिता का आयोजन होता है और इसमें हम जब भाग लेते हैं तो एक हमें एक विषय दिया जाता है, उसके तहत हमें अपनी बातों को रखना होता है, सकारात्मक और नकारात्मक, यानी पक्ष और विपक्ष में। लेकिन शुरुआत करने से पहले अगर मैं आपको कहूंगी कि आप अगर वाद विवाद प्रतियोगिता में भाग ले रहे हैं तो सबसे पहले आपको कुछ जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो जान लेना अति आवश्यक है। आप जिस प्रतियोगिता में भाग ले रहे हैं तो उस प्रतियोगिता से संबंधित अगर जो नियम है, जो शर्तें बताई गई है, उन नियमों को आपको ध्यान रखना है और उन नियमों के अंतर्गत ही अपनी वाद विवाद प्रतियोगिता को आगे बढ़ाना है। मान लीजिए आपको उसमें कुछ समय सीमा दी गई है, उस समय सीमा को आपको ध्यान में रखना है और आपको समय सीमा के अंतर्गत अपनी बात को अच्छी तरह से प्रस्तुत करना है, क्योंकि समय कम होता है हमारे पास और समय कम होने की वजह से हमें अपने तर्क बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करना है, ताकि वहाँ बैठी ऑडियंस, जजेस जो भी वहाँ पर शामिल है, उन सभी को ऐसा लगना चाहिए कि वाकई में हमारी बात और हमारे तर्कों में वो जान है जो सब लोगों के दिलों को जीत सकती है, क्योंकि जो विषय हमें मिला है उसकी हमें पूर्ण जानकारी होना चाहिए। तो ये कब हो सकेगा? जब आपके पास ज़्यादा समय रहेगा और आप अपनी बात को अच्छी तरह से समझा सकेंगे। अब हमें जो समय दिया गया है उसमें है, तो ये हो सकता है कि आप जब शुरुआत में जाते हो, जब इंट्रोडक्शन देने की बात आती है तो आप अपना इंट्रोडक्शन बहुत संक्षिप्त में दें, ज़्यादा कुछ इधर उधर की बातें ना करें, मुख्य अपने बिंदु पर आए, अपने विषय पर आए और अपने तर्कों को रखना शुरू कर दें, तो आपको थोड़ा ज़्यादा समय मिल जाएगा अपनी बात को रखने का। दूसरी महत्वपूर्ण ये बात होती है कि जब आपको जो विषय दिया गया है उस विषय से बाहर बिल्कुल नहीं जाना है, क्योंकि समय की लिमिट हमें पहले ही पता है। अगर उस विषय को हटकर अगर बात करने लगे तो कहीं आपकी जो महत्वपूर्ण बातें हैं उस विषय को लेकर वो भी छूट सकती है। तो आप और उसका जो असर होगा जजेस के ऊपर, ऑडियंस के ऊपर, वो भी गलत होगा कि जिस मुद्दे के लिए आप आए हैं उसी बात को आप करें, अन्यथा इधर उधर न ले जाएँ और न ही दूसरी बात को शामिल करें। इस बात का ध्यान रखना बहुत महत्वपूर्ण होता है इस वाद विवाद प्रतियोगिता में। इस तरह से दोस्तों दूसरी महत्वपूर्ण ये बात है कि जब आपको मान लो कोई भी विषय मिला हो, आपको मान लीजिए विषय मिला है कि मोबाइल आज की युवा पीढ़ी के लिए वरदान है या अभिशाप है, ये विषय, या जो अभी कोरोना जैसी महामारी चल रही थी उसके अंतर्गत जब शिक्षा की बात आती है तो जो ऑनलाइन शिक्षा का स्तर हुआ है वो अभिशाप है या वरदान है हमारे विद्यार्थियों के लिए, कुछ इस तरह से विषय बन सकता है। ऐसे कई समाज से जुड़े हुए, राजनीति से जुड़े हुए, हमारी संस्कृति से जुड़े हुए कुछ भी विषय हो सकते हैं। आपको जो भी जब विषय मिलता है तो आपको अपनी पूरी तैयारी के साथ जाना है और अपनी शुरुआत कुछ इतनी बेहतर तरीके से आपको करना है, क्योंकि first impression the last impression. Sixty seconds यानी एक मिनट आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण कीमती होता है, क्योंकि सामने जो ऑडियंस बैठी है, जो जजेस बैठे हैं, वो आपको एक मिनट में जज कर लेंगे कि आप किस तरह के वक्ता हैं और आप कैसा बोलेंगे। तो आपको अपनी जो शुरुआत है बहुत ही अच्छी तरीके से करना है। उसमें आप कुछ उस विषय से संबंधित जुड़ी हुई बात को एक ठोस प्रबल रूप में सबके सामने रख सकते हैं, कोई स्लोगन में या कोई सुविचार में या कोई उससे जुड़ी हुई प्रासंगिक बात हो, उसको सबसे पहले शुरुआत में कहकर अपनी बात को आप मजबूत कर सकते हैं।
इस बात को आप बहुत ध्यान दीजिएगा ताकि आपकी जो वाद विवाद प्रतियोगिता की जो speech रहे वो धमाकेदार हो सके। अब ये बात भी महत्वपूर्ण है कि जब आप एक अच्छे वक्ता बनना चाहते हैं, यानी कम समय में अच्छी उपलब्धि को हासिल करके एक अच्छे वक्ता बनना चाहते हैं, तो उसके पहले मैं, मेरे हिसाब से ये मानना है कि अगर आपको एक अच्छे वक्ता बनना हो तो उससे पहले आपको एक अच्छा श्रोता बनना पड़ेगा। क्योंकि आप एक अच्छे श्रोता बन पाएंगे तब आप किसी की बात को ध्यान से सुनेंगे और आप उसकी बात को समझेंगे, तभी आप अपनी speech को और अच्छी बना सकते हैं। तो मेरा मानना है कि आप जब भी इस कंपटीशन में भाग लेते हैं तो अपने जो अपोजिट आते हैं उनकी बात को आप ध्यान से सुनिए, और अगर आप अपने विषय की अच्छी तरीके से तैयारी करके गए हैं तो आपको यकीन मानिए दोस्तों कि आप उसकी जो उसने बात कही है उसी को बात को पकड़कर उसकी बात का आप खंडन अच्छी तरीके से कर सकेंगे और सामने जो जजेस हैं उन पर भी आप अपना अच्छा यूनिक प्रभाव छोड़ सकेंगे। क्यों? क्योंकि उनको भी लगेगा कहीं ये बात अभी पक्ष के बोल के गए हैं और आपने उन्हीं की बात को लेकर उनकी बात को खंडित कर अपनी बात को स्ट्रांग बताया है, वो बहुत ही अच्छे तरीके से बताया है, तो कहीं ना कहीं आपकी सफलता का श्रेय उन्हें नजर आएगा। तो इस बात का आप बेहतर से बेहतर ध्यान दें, एक अच्छे श्रोता बनने की पहले कोशिश करें। अगली बात दोस्तों ये बताना चाहूंगी कि कुछ भी इस वाद विवाद प्रतियोगिता में जब आप भाग ले रहे हैं तो सबसे जो महत्वपूर्ण बात होती है अपने शब्दों का प्रयोग, क्योंकि शब्द एक ऐसी चीज होती है जो इंसान को जोड़ भी सकती है और तोड़ भी सकती है। क्योंकि शब्दों के माध्यम से हम किसी के दिलों पर राज कर सकते हैं और किसी की नजरों से उतर सकते हैं, ये बात तो आप सभी जानते हैं। तो हमें अपने शब्दों का प्रयोग बहुत ही सोच समझ कर करना है, यानी हमें कोई ऐसी गलत शब्द नहीं निकालना है, उसको गलत अंदाज में नहीं बोलना है, कोई ऐसे शब्दों का गलत तरीके से प्रयोग नहीं करना है ताकि उसका गलत प्रभाव पड़ सके जो आपकी प्रतिभा को और खराब कर सके। अपने हुनर को तराशना है, अपनी प्रतिभा को बाहर निकालना है तो हमें अच्छे से अच्छे शब्दों का प्रयोग करके अपनी इस प्रतिभा को जताना है, क्योंकि अच्छे शब्दों के माध्यम से वो हमारी व्यवहार को अंकलित करती है। जब हम अच्छी बात को अच्छी तरीके से समझा कर कहेंगे तो सामने जो जजेस है वो भी सोचेंगे कि नहीं, वाकई में शब्दों के जादूगर बनना कोई इनसे सीखे। अब ये बात हुई हमारे शब्दों की, अब हमें अपनी बॉडी लैंग्वेज पर भी ध्यान देना होगा। जोश और होश, इन दोनों पर हमारा कंट्रोल होना चाहिए। हमें एक मर्यादा में रहकर इस चीज को आगे बढ़ाना है। और दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण ये बात होती है कि जब हम इस प्रतियोगिता में भाग लेते हैं तो एक हमारा जो रटा रटाया मैटर रहता है वो हमें ठीक है पढ़ के जाना है, ध्यान रखना है, लेकिन रटना नहीं है।
जब आपकी प्रतियोगी आपके पक्ष विपक्ष के अपोजिट जब आते हैं तो आप उनकी बात को सुनो और उन्हीं की चीज़ को अगर पकड़कर उसी बात का जवाब आप देंगे तो वो आपकी speech को और जानदार और शानदार बनाएगी और बेहतर से बेहतर परिणाम देगी। यानी आप बात को समझ कर जाइए, उसको रिसर्च करके जाइए, उसकी पूरी जानकारी लेकर जाइए तो आप अच्छे वक्ता बन सकते हैं। और जब मन से जब बात निकलती है तो पूरी तरह से सच्ची होती है और अपने भावों, अपने एक्सप्रेशन को अपने आप ला देती है। जब हम रट कर जाते हैं तो ऐसा लगता है कहीं कोई चीज़ भूल जाएँगे, कुछ गलत बोल देंगे, वो चीज़ गलत हो जाती है। जब हमें उस चीज़ का नॉलेज होता है तो हम अच्छी तरह से उस बात को एक्सप्लेन कर सकते हैं और सबके सामने रख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों हम वाद विवाद प्रतियोगिता यानी debate competition में इन महत्वपूर्ण जानकारियों को ध्यान में रखते हुए, इन नियमों को पालन करते हुए इस प्रतियोगिता को सफल अंजाम दे सकते हैं, सफल परिणाम दे सकते हैं और अच्छे से एक वक्ता भी बन सकते हैं और इस प्रतियोगिता को जीत भी सकते हैं। तो दोस्तों, शुरुआत किस तरह से करना है, अंत किस तरह से करना है और लास्ट में यही आता है कि जब समय हमारा पूर्ण होने जाता है तो हम जिस विषय पर बोल रहे हैं उसका एक निष्कर्ष निकालकर हमें जज, ऑडियंस सबके सामने उस निष्कर्ष को रखना है। मान लीजिए आपको कोई भी टॉपिक मिला हो तो उसका जो महत्वपूर्ण निचोड़ क्या होता है, वो हमारे समाज के लिए कितना बेहतर है, हमारे खुद के लिए कितना बेहतर है, और जिस विषय पर हमने बोला है वाकई में इसका क्या निष्कर्ष होना चाहिए, उसका निचोड़ एक आखिरी में लास्ट में आपको सबके सामने रखना चाहिए और अपनी बात को पूरा करना चाहिए। और कुछ अंत में ऐसी छाप दर्शकों के ऊपर, श्रोताओं के ऊपर छोड़कर जाना है ताकि वो आपकी इस वाद विवाद प्रतियोगिता को हमेशा याद रखे। और जो विषय मिला है कोई शायरियों के माध्यम से या उससे जुड़ी हुई कुछ मोटिवेशनल बातें हो सकती है, कोई शायरी, कोई कविता या कोई ऐसा प्रेरणादायक बात जो उस सबके दिलों पर राज कर सके, ऐसी बात को अंत में देकर अपनी छाप सब तक छोड़कर जाना है और इस तरह से अपनी speech का एंड करना है। तो दोस्तों, मेरे ख्याल से इन छोटी छोटी सी जानकारियों को हम हासिल करके, इन चीज़ों को जानकर अपनी speech को बेहतर बना सकते हैं और वाद विवाद जैसी प्रतियोगिता को हम सफलतम रूप दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप अपनी वाद विवाद प्रतियोगिता की तैयारी कीजिए। तो दोस्तों, इस debate competition को जीत के एक सफल अंजाम दीजिए और इस वाद विवाद प्रतियोगिता को यादगार बनाइए। और दोस्तों, अंत में यही कहना चाहूँगी कि दोस्तों, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, फिर एक नए वीडियो में आपसे मुलाकात करूँगी। तब तक के लिए बाय।